उम्र के साथ साथ हर किसी के दांत जो है वो कमज़ोर होते हैं और हिलते हैं और गिर जाते हैं। लेकिन अगर उम्र से पहले आपके दांत जो है वो कमज़ोर हो गए हैं, ब्रश करने से वो आसानी से टूटने लगे हैं या ऐसे भी खाना पीना खाने से भी अगर वो टूटते हैं, बहुत ज़्यादा घिसने लगे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप में कैल्शियम की डिफिशियंसी है, कैल्शियम की कमी हो चुकी है। दांत के जैसा ही हमारे पूरे शरीर का हड्डी होता है, उसमें भी अगर कैल्शियम की कमी होती है तो आपके जोड़ों में दर्द हो सकता है, चलने में दिक्कत हो सकती है। अगर आप बैठ गए तो उठने में समस्या हो जाएगी, अगर उठे हैं तो मुड़ने में दिक्कत होगी। इस तरीके से कोई भी दिनचर्या वाली चीज़ें अगर आप करते हैं तो भी आपको दर्द महसूस होगा। जोड़ों के बीच से आपको करकराहट की आवाज़ भी आ सकती है या फिर आपकी नसों में खिंचाव जैसा महसूस हो सकता है। ये सारे जो दिक्कतें होती हैं वो कैल्शियम की कमी की वजह से होती है। कैल्शियम हमारे शरीर में पाए जाने वाले एक ऐसा महत्वपूर्ण तत्व होता है जिससे कि हमारी हड्डियों का विकास होता है और जो कि हमारी दांतों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो कैसे आप पता करेंगे कि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो चुकी है और फिर कैल्शियम की इस कमी को आप घर पे ही रह के कैसे पूरा करेंगे? आपको बिल्कुल भी दवाओं का सेवन नहीं करने के लिए बोल रही हूँ, सिर्फ घर के कुछ ऐसे चीज़ों का इस्तेमाल करने के लिए बता रही हूँ जो कि कैल्शियम से भरपूर होते हैं, जिसके सिर्फ खाने मात्र से आप पंद्रह दिन में अपने अंदर कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। तो इसीलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, बहुत जल्द उसका आंसर करेंगे। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी डॉक्टर डॉक्टर ज्योति पांडे। अक्सर लोगों को देखे होंगे कि जब तीस के आगे की उम्र हो जाती है तो लोग अपने कमर के ऊपर हाथ को रख करके चलना स्टार्ट कर देते हैं। क्यों? क्योंकि उनके कमर में दर्द होने लगता है, उनके घुटनों में दर्द होता है, लोग सीढ़ी अवॉइड करने लगते हैं। लोग हमेशा कहीं भी अगर जाते हैं तो वो सोचते हैं कि उन्हें नीचे ना बैठना पड़े, कुर्सी इकट्ठा करने लगते हैं, दीवार का सहारा लेने लगते हैं। ये सारी चीज़ें ये बताती है कि आप में कैल्शियम की कमी हो चुकी है। आपका जो हड्डी है उसके अंदर पाया जाने वाला जो महत्वपूर्ण तत्व है कैल्शियम है, वो कमी हो चुकी है, जिसकी वजह से आपकी जो हड्डी है उसमें भंगुरता आ जाएगी। मतलब अगर किसी भी कारणवश आपकी हड्डियों में चोट लगेगा तो उनके क्रैक होने के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो इसीलिए कैल्शियम जो है आपके बॉडी में पूर्ण मात्रा में होना आवश्यक होता है। सेम उसी तरीके से हमारी दांतें होती हैं, हमारे दांतों में भी कैल्शियम जो होता है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट एलिमेंट होता है। अगर उसकी कमी होने लगती है तो हमारे जो दांत होते हैं वो खुद से थोड़े थोड़े टूट टूट करके हटने लगते हैं या फिर वो छोटे होने लगते हैं या उनके अंदर का जो पीलापन वाला पार्ट होता है वो दिखने लगता है। अचानक से जब आप हंसेंगे तो आपको महसूस होगा कि पहले मेरे दांत जो थे वो अलग दिखते थे और अब दांतों में पारदर्शिता सा आने लगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो कैल्शियम की कमी दर्शाते हैं। अगर आपके अंदर भी कुछ भी ऐसे लक्षण पाए जाते हैं जिससे कि आपको बार-बार थकावट महसूस होती है, आप सीढ़ी चढ़ने में भी हाँफने लगते हैं, अगर आपके जोड़ों में दर्द है, आपके घुटनों में दर्द है, आपके कमर में दर्द है, आपके दांत जो हैं वो घिसने स्टार्ट हो गए हैं, दांतों में कमजोरी हो गई है, दांत जो है वो लूज़ होने लगे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको बताती हैं कि आपको कैल्शियम की कमी है, आपको कैल्शियम की कमी को पूरा करना होगा। अब कैल्शियम की कमी को दो चीज़ों से पूरा किया जा सकता है, या तो आप दवाओं का सेवन करके कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं, या तो घर में पाए जाने वाले ऐसे भोजन का उपयोग कीजिए, तो फिर आप ऐसे कैल्शियम रिच डाइट आप अपनाइए जिससे में कि कैल्शियम जो है वो भरपूर मात्रा में पाया जाए। तो मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि कोई भी मेडिसिन के बारे में बात नहीं करेंगे, तो आज आपको घरेलू चीज़ों के बारे में बताती हूँ। सबसे पहला चीज़ जिसमें कि भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है वो होता है Dairy products. जो भी दूध से बने हुए प्रोडक्ट्स होते हैं या दूध होता है उसके अंदर बहुत सारा मात्रा में कैल्शियम होता है। हर इंसान को, चाहे वो छोटा बच्चा हो, एक बड़ा आदमी हो या औरत हो, उन लोगों को एक बड़े ग्लास से दूध जो है ज़रूर पीना चाहिए। उसके अंदर इतनी कैल्शियम ज़रूर होती है जिससे कि आपके प्रतिदिन की कैल्शियम की कमी को पूरा किया जा सके। और अगर आप दूध नहीं पी सकते हैं तो आप दही यूज़ कर सकते हैं। दही में एक छोटी कटोरी दही अगर रोज़ इस्तेमाल करते हैं तो भी ये आपके लिए काफ़ी रहेगा। इसके अलावा आप पनीर का भी इंटेक कर सकते हैं। पनीर आप डेली बेसिस पे नहीं ले सकते हैं तो आप वीक में दो दिन जो है वो पनीर ज़रूर खाया करें। अगर पनीर आप खाते हैं तो आप में कैल्शियम की जो कमी है वो भी पूरी हो सकती है। सेकेंड जो होता है वो एक बीज है जिसे कि हम लोग अलसी बोलते हैं। इसे कहीं कहीं पे तीसी के नाम से भी जाना जाता है। इसका जो है वो एक बड़ा चम्मच सेवन करने से आपके अंदर कैल्शियम की जो कमी है वो पंद्रह दिनों के अंदर ही ठीक हो जाती है। इसीलिए जब औरतें उस स्टेज में होती हैं जब वो बच्चे को डिलीवर करती हैं तो उनके अंदर कैल्शियम की बहुत भारी कमी होती है। तो इस कमी को पूरा करने के लिए उस समय उन्हें इन अलसी के लड्डू को खिलाया जाता है। डेली एक बड़ा साइज़ का लड्डू खिलाने से उनके अंदर कैल्शियम की कमी जो होती है वो पूरी हो जाती है। ये लड्डू जो है आप इसके साथ अगर दूध का सेवन करते हैं तो और जल्दी रिकवरी होती है। तो आप इसे किसी भी तरह से ले सकते हैं, या तो फिर उसे रोस्ट करके उसके बाद उसे एक चम्मच डेली ले सकते हैं, या तो फिर उसके लड्डू बना करके उसे आप यूज़ कर सकते हैं। एक ड्राई फ्रूट्स होता है जो बहुत ही चमत्कारिक होता है कैल्शियम के लिए, वो होता है फिग, जिसे कि हम लोग आम भाषा में अंजीर बोलते हैं। इसके अंदर कैल्शियम के साथ साथ बहुत सारे मिनरल्स जो होते हैं वो पाए जाते हैं। ये फिग को ऐसे ड्राई रूप में खाने से उतना फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन अगर आप इसको रात में दो फिग को पानी में भिगो दीजिए, उसके बाद जब आप सुबह उठते हैं तो आप इस फिग को दूध के साथ अगर आप सेवन करते हैं तो इससे आपकी कैल्शियम की जो कमी होती है वो बिल्कुल पूरी हो जाती है। तो एक छोटे बच्चे के लिए एक फिग जो होता है वो सफिशिएंट होता है, लेकिन अगर कोई बड़े लोग होते हैं तो उनके लिए दो फिग जो होता है वो खाना चाहिए डेली बेसिस पे। अगर आप लगातार इसका सेवन तीन महीने तक करते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि जो जोड़ों के दर्द होते हैं, कमर में जो दर्द होता है, वो दर्द जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। एक बीज होता है जो ऐसे तो ग्रॉसरी शॉप में आसानी से उपलब्ध नहीं होता है, लेकिन अगर हो सकता है कि आप जहाँ रहते हो वहाँ अवेलेबल हो। अगर वहाँ अवेलेबल ना हो तो आप इसे ऑनलाइन ज़रूर मंगवा सकते हैं। इसे कहते हैं चिया सीड। एक सीड होता है जिसे कि हम लोग हिंदी में तुलसी के बीज कहते हैं। ये तुलसी के बीज को ड्राई फॉर्म में भी लिया जा सकता है और नहीं तो इसे छोटे वाले चम्मच से दो चम्मच पानी में भिगा करके इसको रात भर छोड़ दीजिए और सुबह जब आप उसको उठते हैं तो उसको पानी के साथ ऐसे ही निगल सकते हैं। इससे आपके अगर सुबह सुबह खाली पेट में लेते हैं तो इसमें कैल्शियम की कमी तो पूरी करता ही है, वो आपके साथ साथ वेट लॉस भी करता है। लेकिन उसी के बीज का जब सेवन आप सुबह सुबह खाली पेट में करते हैं तो ये आपके लिए चमत्कारिक रूप से फ़ायदा करता है। ये आपके वजन को भी कम करता है, प्लस कैल्शियम की कमी को भी पूरा करता है। और, और अगर उसको खाने के बाद अगर आप लेते हैं तो इसके अंदर पाया जाने वाला जो फाइबर होता है वो आपके अंदर के कॉन्स्टिपेशन को ठीक करता है। ये बीज जो होता है वो काफ़ी अच्छा होता है कैल्शियम के लिए भी, इसके अलावा बॉडी के बाकी मिनरल्स फाइबर्स को भी पूरा करने के लिए। जो छोटे बच्चे होते हैं जिनमें कैल्शियम की कमी होती है, मतलब जिनके दांत छोटे-छोटे से हो जाते हैं, उनके मुंह में बहुत ज़्यादा कीड़े लग, लगे हुए होते हैं, उनको भी ये थोड़ी सी मात्रा में अलसी के बीज दिया जा सकता है। इससे इनका पेट तो साफ रहता ही है, साथ-साथ में इनके जो आने वाले जो नए दांत होते हैं वो काफ़ी अच्छे और काफ़ी स्ट्रांग आते हैं। जितने भी सी फूड्स होते हैं सारे सी फूड्स में Vitamin D जो होता है वो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो जो लोग इस समुद्र के इलाके के आसपास रहते हैं, अगर उन्हें फ्रेश सी फूड अवेलेबल हो सकता है तो वो उनका उपयोग कर सकते हैं, उससे भी उन्हें काफ़ी फ़ायदा मिलता है। Vitamin D की डिफिशियंसी जो है वो बहुत ही आम है, लेकिन इसकी डिफिशियंसी को ख़त्म करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपकी उम्र जैसे जैसे 30 से ऊपर की तरफ जाती है वैसे वैसे आपकी हड्डियों में ये प्रॉब्लम होने लगेगा। इसीलिए अपनी हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए आपको ज़रूरी है कि आप प्रतिदिन कुछ ना कुछ Vitamin D का सेवन करें, ताकि आपके अंदर जो है वो Vitamin D की कोई कमी ना हो सके और आप अपनी डेली दिनचर्या को आराम से एंजॉय कर सकें। मार्केट में ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं जो ये बताते हैं कि आप उनके उस मेडिसिन्स को लेने से Vitamin D की जो डिफिशियंसी है उसकी कमी को पूरी की जा सकती है। बस वास्तविकता ये है कि कितने दिनों तक आप Vitamin D के लिए टैबलेट्स या कैप्सूल्स का सेवन करेंगे, तो ये वास्तविकता से बिल्कुल परे है। अगर आप डेली दिनचर्या को सही कर लेते हैं, अपने डाइट को सही कर लेते हैं, तो आप Vitamin D की जो डिफिशियंसी हुई है उस पूरा कर सकते हैं। और सबसे बेस्ट यही होता है जो आप रॉ फॉर्म में लेते हैं वो सबसे सही होता है। और जितने भी मेडिसिन्स आते हैं सारे मेडिसिन्स के कुछ ना कुछ ड्रॉबैक ज़रूर होते हैं। मेडिसिन सिर्फ उन लोगों के लिए होते हैं जो कि कच्चे खाना को खा नहीं सकते हैं या जिनके पास चीज़ें अवेलेबल नहीं होती हैं। तो हो सके तो आप अपने लिए चीज़ों को अवेलेबल कीजिए, Vitamin D की डिफिशियंसी को पूरा कीजिए और दवाओं से जितना हो सके दूर रहिए। आवश्यकता पड़े तो अपने फिजिशियन से संपर्क कीजिए या फिर डेंटिस्ट के पास जाइए। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, लोगों के साथ शेयर करें। ऐसे ही छोटे-छोटे इन्फॉर्मेशन आपके साथ हमेशा शेयर करते रहेंगे, लाते रहेंगे नए नए वीडियोस। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने आसपास के लोगों का ध्यान रखिए। Take care, bye bye.